आज हम बनाएंगे ये बहुत ही टेस्टी और एकदम क्रीमी वेलवेटी nutella tart. देखने में तो आप देख ही रहे हैं कि कितनी यमी लग रही है ये और खाने में एकदम सिल्की वेलवेटी रहेगा इसका टेक्सचर, बहुत ही ज़्यादा यमी बनती है। और आज की ये जो टार्ट है इसे हम बिना किसी बेकिंग के बनाएंगे, यानी कि ना ही आज हम इसमें कोई अवन यूज़ कर रहे हैं और ना ही कोई कढ़ाई। बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है, तो ज़रूर ट्राई करिएगा आप भी इसे। और अगर रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसे बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर ये थोड़े से Oreo बिस्किट्स लिए हैं, जिसमें मैंने चॉकलेट और वनीला दोनों को मिक्स करके यूज़ किया है। आप चाहें तो सिर्फ एक तरह का बिस्किट ले सकते हैं और इन Oreo बिस्किट्स की जगह आप चाहें तो अपना मनपसंद कोई भी और बिस्किट भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक ग्राइंडर जार लेंगे और इन बिस्किट्स को थोड़ा तोड़ कर डाल लेंगे इसमें और इसे अब हम ग्राइंड करेंगे और इसका एकदम फाइन पाउडर बना लेना है हमें। तो बस मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है और हमारा ये बिस्किट का पाउडर तैयार है। इसे अब हम निकाल लेंगे एक बोल में। और इसके बाद अब हम अपने तैयार बिस्किट्स में डालेंगे थोड़ा सा मेल्टेड Butter. तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये अमूल सॉल्टेड Butter यूज़ किया है। आप अनसॉल्टेड Butter या फिर घर का मक्खन भी ले सकते हैं। तो इस तरह से इस Butter को बिस्किट्स में डाल के इसे अच्छे से मिक्स कर लेना हमें। तो Butter को बिस्किट्स में मिक्स करने के बाद आप देखेंगे कि ये जो बिस्किट्स हैं ना, ये इस तरह से बंधने शुरू हो जाएंगे। तो बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी चाहिए हमें इसकी। तो बस इन बिस्किट्स को अब हम डाल लेंगे मोल्ड में। और इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 3.5 इंच के टार्ट मोल्ड यानी कि पाई मोल्ड लिए हैं। और ये लूज़ बॉटम मोल्ड है, इसके नीचे की प्लेट अलग हो जाती है ताकि बाद में इसे डीमोल्ड करना ईजी रहे। और अगर आपके पास इस तरह से ये छोटे वाले मोल्ड नहीं हैं तो आप इसकी जगह एक 8 या 9 इंच का बड़ा वाला टार्ट मोल्ड भी ले सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले इन तैयार बिस्किट्स को इक्वली डिवाइड करके इन दोनों मोल्ड्स में डाल लेंगे। तो इस तरह से आधा आधा मिक्सचर मैंने दोनों मोल्ड्स में डाल लिया है। अब हम इसे इस तरह से हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे और इसको एक टार्ट की शेप दे देंगे। तो पहले इसे चम्मच से इसे इस तरह से प्रेस कर लेंगे, साइड्स पे भी फैला लेंगे इसे अच्छे से और इसे एक टार्ट की शेप दे देंगे। तो इस तरह से हल्की सी शेप देने के बाद अब मैं इसे हाथों से एडजस्ट कर रही हूँ। और इसके ये जो साइड की बाउंड्रीज़ है ना, इसे हमें हल्का सा थिक रखना है ताकि बाद में ये डीमोल्ड करते हुए टूटे नहीं। तो आप देख रहे हैं कि इसके ये जो बॉर्डर्स हैं इसको मैंने थोड़ा सा थिक रखा है। तो बस इस तरह से इसे हाथों से हल्का एडजस्ट करने के बाद ना आप कोई भी फ्लैट सरफेस ले लीजिए। मैंने ये ग्लास लिया है और इसे ना इसके साथ इस तरह से अच्छे से प्रेस कर लेंगे, साइड्स को भी और नीचे बेस को भी, ताकि जो बिस्किट्स हैं ना ये अच्छे से पैक हो जाएं। तो बस इसी के साथ हमारा ये एक मोल्ड तैयार है। इसी तरह से दूसरे मोल्ड को तैयार कर लेंगे। और इसके बाद अब हम इन मोल्ड्स को ना एक बार फ्रिज में रख देंगे तकरीबन आधे घंटे के लिए, ताकि ये जो बिस्किट्स की लेयर है ना ये अच्छे से सेट हो जाए और तब तक हम अपनी बाकी की तैयारी कर लेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 300 ग्राम Cream ली है और मैंने आज ये अमूल फ्रेश Cream यूज़ की है, ब्लू पैक वाली, जो मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है। आप वैसे चाहें तो इसकी जगह हैवी Cream भी ले सकते हैं। तो अब हम सबसे पहले एक बोल लेंगे और इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच Cornflour.
और इसके बाद इस Cornflour में ना अब हम इस Cream में से ही तीन बड़े चम्मच Cream ऐड कर लेंगे और इस Cream को पहले Cornflour के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बाद में जब हम इसे अपने Cream मिक्सचर में ऐड करेंगे ना तो इसमें कोई लम्स ना बने। तो इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है, Cornflour Cream का मिक्सचर तैयार है। और इसके बाद अब हम एक सॉस पैन लेंगे और इसमें डाल देंगे अपनी बाकी की बची हुई सारी Cream. तो जितनी भी Cream हमारे पास बोल में बच गई है इसे हम डाल देंगे अपने इस सॉस पैन में। और इसी के साथ ही हम इसमें डाल देंगे अपना Nutella. तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये 212 ग्राम Nutella लिया है, इसे भी अच्छे से डाल देंगे अपनी इस Cream में। तो इस Nutella को पहले Cream में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फिर इसके बाद अब मैं इसमें आधा छोटा चम्मच Coffee Powder भी डाल रही हूँ। वैसे Coffee Powder optional है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, बट हल्की सी कॉफ़ी चॉकलेट के फ्लेवर को अच्छे से एनहेंस कर देती है, तो इसे ट्राई करके देखिएगा। तो अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और इस मिक्सचर को ना लगातार चलाते रहेंगे और इसे लो फ्लेम के ऊपर इस तरह से चलाते हुए तब तक पकाना है जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना इसके साइड से बबल्स ना बनने शुरू हो जाएं। बस इसे लगातार चलाते रहिएगा और फ्लेम को हमेशा लो ही रखना है हमें। तो बस थोड़ी देर तक इसे पकाने के बाद अब आप देख रहे हैं कि Cream के साइड से बबल्स बनने शुरू हो गए हैं। तो इस स्टेज के ऊपर अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये Cornflour और Cream का मिक्सचर। तो इस तरह से ये सारा मिक्सचर डाल के अब हम इसे साथ के साथ चलाना शुरू कर लेंगे और इसे लगातार चलाते रहेंगे और लो फ्लेम के ऊपर इसे तब तक पकाएंगे जब तक कि ये जो मिक्सचर है ना ये थोड़ा सा थिक ना होना शुरू हो जाए। तो इसे लगातार चलाते रहिएगा और साइड तक अच्छे से चलाइएगा इसे। तो बस एक दो मिनट तक इसे पकाने के बाद मिक्सचर जो है अब ये थिक हो गया है, तो हमें बिल्कुल इसे इतना पकाना है। तो गैस को हम बंद करेंगे और इसे ले चलेंगे किचन काउंटर पर। तो आप देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छे से थिक भी है ये मिक्सचर और कितना क्रीमी और लशियस टेक्सचर है इसका। तो एक बार ना मैं इसे विस्क के साथ थोड़ा सा मिक्स कर लूँगी ताकि एकदम स्मूथ टेक्सचर आ जाए इसमें। तो बस इसे थोड़ा सा मिक्स करने के बाद अब हमारा ये nutella mousse बिल्कुल तैयार है और आप देख रहे हैं कि कितना यमी लग रहा है ये देखने में। तो मूस तैयार है, इसे अब हम फिल करेंगे अपने मोल्ड्स में। तो ये जो मोल्ड्स हैं इसे फ्रिज में रखे हुए तकरीबन आधा घंटा हो गया था। बिस्किट जो है अब ये थोड़े से सेट हो गए हैं। तो अब हम इसमें डाल देंगे अपना ये nutella mousse. तो इस तरह से इन मोल्ड्स को अच्छे से फिल कर लेंगे इसके साथ। और ये जो मिक्सचर मैंने बनाया है ना ये थोड़ा सा ज़्यादा है, यानी कि दो टार्ट से थोड़ा सा ज़्यादा है ये, क्योंकि मुझे ये मिक्सचर ना इसी तरह से बहुत पसंद है, इसका क्रीमी वेलवेटी स्मूथ टेक्सचर। तो इसलिए जितना भी मिक्सचर मेरे पास बच गया है इसे मैं एक कटोरी में रख के फ्रिज में रख दूँगी ताकि ये भी थोड़ा सा सेट हो जाएगा और फिर मैं उसे इसी तरह से सर्व करूँगी बिना बिस्किट्स के। तो बस इसे हल्का सा स्मूथ कर लेंगे। और एंड में इसकी गार्निशिंग के लिए मैं इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ा सा बारीक कटा हुआ पिस्ता। वैसे आप चाहें तो रोस्टेड hazelnut डाल सकते हैं या फिर कोई भी और ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं, बट मेरे पास आज ये पिस्ता अवेलेबल था तो मैं यही डाल रही हूँ इसके ऊपर। तो बस हमारे ये टार्ट शेल्स तैयार हैं। अब हम इन्हें फ्रिज में रख देंगे तीन से चार घंटे के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए और फिर हम इसे सर्व करेंगे। ध्यान रखिए कि फ्रिज में रखना है, फ्रीज़र में नहीं।
तो मैंने इसे तकरीबन तीन घंटे तक रखा था फ्रिज में और अब ये बिल्कुल अच्छे से सेट हो गए हैं। अब हम इसे डीमोल्ड कर लेंगे। तो उसके लिए इसके नीचे एक ग्लास रखा है मैंने और अब हम इसे केयरफुली निकाल लेंगे। बहुत ही आसानी से बाहर आ जाएंगे ये। तो इस तरह से जब आप इस मोल्ड को हल्का सा नीचे की तरफ पुश करेंगे ना तो ये बड़ी आसानी से बाहर आ जाएंगे। तो बस इसी के साथ तैयार है हमारी ये क्रीमी लशियस nutella tart. तो आप देख रहे हैं कि कितनी यमी लग रही है ये देखने में। इसमें बाहर Oreo का क्रस्ट है जिसे हमने शेल बनाया और अंदर ये क्रीमी चॉकलेटी Nutella mousse बहुत ही ज़्यादा यमी लगता है ये। तो आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इसे, ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो एक बार मूज़ के अंदर का टेक्सचर देख रहे हैं आप, कितना एकदम सिल्की वेलवेटी है ये, बहुत ही ज़्यादा यमी बनता है। और हाँ, इसे हल्का सा ना माइक्रोवेव कर लीजिएगा टेन ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए, उसके साथ ये और भी ज़्यादा यमी लगेगा। वैसे आप इसे इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं, ये तब भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो ट्राई करिए इस रेसिपी को और मेरे साथ अपना फीडबैक शेयर करिएगा। पिक्चर शेयर कर सकते हैं इन सारी रेसिपीज़ की आप मेरे इंस्टाग्राम पर। और अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।